Biology का मॉडल पेपर है, मॉडल सेट है और यहाँ पे न्यू पैटर्न पर देखेंगे तो एक से सत्तर तक ऑब्जेक्टिव रहेंगे, जिसमें से आपको किन्हीं पैंतीस प्रश्नों का ही आंसर देना देना है, यानी कि प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित निर्धारित है। हमारा लक्ष्य है सत्तर में सत्तर। तो चलिए आज का फर्स्ट प्रश्न के साथ देखते हैं। और आज का फर्स्ट प्रश्न है कि आनुवंशिक कूट में कितने कूट होते हैं। ये काफ़ी बार हमारा बोर्ड एग्जाम पूछ में पूछा जा चुका है कि आनुवंशिक कूट में कितने कूट होते हैं, चार, सोलह, बत्तीस और चौंसठ। तो इसमें कूटों की संख्या जो होती है वह चौंसठ होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है बिल्कुल ही इसका राइट आंसर हो जाएगा। जिन भी दोस्त का ऑप्शन नंबर डी है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आप बस अंत तक जो बने रहिएगा। और यहाँ पे जो प्रश्न है कि मानव मादा में अंडोत्सर्ग में को प्रेरित करने वाला हार्मोन कौन है? Oestrogen, progesterone, L H, L H और डी है एफ एस एच, यानी कि एफ एस और एच। तो पूछा है कि मानव मादा में अंडोत्सर्ग को प्रेरित करने वाला जो हार्मोन होता है वह एल एच होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। और अगर एल एच के जगह पर ऑक्सोटिस ऑक्सीटोसिन भी दिया रहता तो इसका राइट आंसर वही होता, तो एल एच के साथ इसका सही आंसर चला जाएगा। और यहाँ पे जो प्रश्न है कि भ्रूण कोश की उत्पत्ति निम्नांकित किससे होती है? लघु बीजाणु से, लघु बीजाणु धानी से, गुरु बीजाणु से, तो पराग नलिका से। ये प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है कि भ्रूण कोश की उत्पत्ति निम्नांकित में किससे होती है? तो यह जो दोस्तों होता है वह गुरु बीजाणु से होती है, यानी कि जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर सी को क्लिक किए हैं उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। और ये जो प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है कि एड्स के लिए निम्न में कौन सी जांच उपयुक्त है? PCR, PCR, western blot, ELISA test या साउदर्न ब्लॉट। तो इसमें क्या होता है एड्स में, तो एड्स में एलिसा टेस्ट होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा एलिसा टेस्ट। याद रखिएगा काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है। और यहाँ और ये जो एड्स होता है यह वायरस के कारण होता है, वायरस। और ये जो होता है ये यौन संचारित रोग भी होता है एड्स के बारे में। और यहाँ पे फाइव नंबर प्रश्न है कि निम्नांकित कौन एंजाइम पीसीआर तकनीक में इस्तेमाल होता है? पीसीआर तकनीक तकनीक में किसका इस्तेमाल किया जाता है? तो आपको बहुत बार हम बताए हैं कि पीसीआर में क्या होता है कि इसमें पॉलीमरेज तकनीक का इस्तेमाल होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर ए को क्लिक किए हैं बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। सेशन अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए जुड़े हों तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। आप हैं तो हम हमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आप, आप पर पूरे भरोसा है सौ परसेंट। और यहाँ प्रश्न है कि डीएनए अंगुल छापी का आधार क्या है? तो डीएनए अंगुल छापी का जो मुख्य आधार होता है दोस्तों वह होता है उसकी अनुक्रम में बहुरूपता, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर बी को क्लिक किए हैं बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। आप बस दोस्त के समान है दोस्तों, क्योंकि आप दोस्त से कोई भी बात शेयर कर सकते हैं, तो हमारे साथ भी अगर, अगर आप दोस्त मानते हैं तो हमारे साथ भी शेयर कर सकते हैं कोई भी चीज़, क्योंकि यह जो चैनल बनाया गया है सिर्फ आपके लिए ही बनाया गया है। तो जि-, जिस भी सब्जेक्ट में आपको डाउट होगी किसी भी प्रश्न में तो एक बार ज़रूर कमेंट के माध्यम से बताइएगा। और यहाँ प्रश्न है कि ऊर्जा का स्थानांतरण एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में कितना प्रतिशत होता है? तो शुरू से बताना चाहते हैं कि इसमें क्या होता है दोस्तों कि मान लीजिए कोई पेड़ है और पेड़ से सूर्य का प्रकाश सौ परसेंट आया और पेड़ की पत्ती कोई मान लीजिए बकरी अगर खाती है तो इसमें दस परसेंट की कमी हुई, और फिर बकरी को जब मनुष्य खाता है तो इसमें भी दस परसेंट की कमी हुई, तो वहीं इसकी दस परसेंट ही इसका सही आंसर हो जाएगा। और यह दस परसेंट किसने स्थानांतरण किया था तो वह लिंडेमान के द्वारा किया गया था दस परसेंट। याद रखिए काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि ऊर्जा स्थानांतरण का एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी में कितना प्रतिशत होता है तो वह दस परसेंट ही होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। और ये जो प्रश्न है कि जीवाणु एवं कवक क्या होते हैं, उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता, अपघटक और डी है इनमें से सभी। तो जीवाणु एवं कवक जो होते हैं दोस्तों वह इनमें से सभी हो जाएगा, यानी कि डी इसका सही आंसर हो जाएगा। उपभोक्ता भी होता है, अपघटक भी होता है और द्वितीयक उपभोक्ता भी होता है। डी के साथ इसका सही आंसर चला जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि मिथेनोजेंस इनमें से क्या उत्पत्ति उत्पादित नहीं करता है, मीथेन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड या हाइड्रोजन सल्फाइड। तो मिथेनोजेंस इनमें से क्या उत्पादित नहीं करता है, तो वह जो नहीं करता है दोस्तों वह ऑक्सीजन यानी कि ओ टू नहीं करता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। और मीथेन का सूत्र C H four, carbon dioxide C O, C O two और hydrogen sulphide H two S.
याद रखिए काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है। और यहाँ पे जो प्रश्न है कि निम्नांकित में नाइट्रोजन फिक्सर कौन है, तो नाइट्रोजन फिक्सर के रूप में जो होता है दोस्तों वह होता है एनाबेना तथा नॉनस्टॉक, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। Two N plus minus one तथा two N plus minus two की स्थिति क्या कहलाती है, तो आप पढ़े होंगे, हम बहुत बार बताए हैं कि यह पर बहुगुणिता कहलाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर बी को सोचे हैं बी के बारे में तो उनका बिल्कुल ही सोचना सही है। और यहाँ पे प्रश्न है कि डीएनए पर पराबैंगनी किरणों के असर से क्या प्रभाव पड़ता है, तो इस पर जो प्रभाव मुख्य रूप से जो होता है दोस्तों वह होता है नाइट्रोजनी क्षार जोड़ी का विलोपन भी होता है और नाइट्रोजन क्षार के जोड़ी भी इसमें टूट जाता है और थायमीन डाइमर बनता है इसमें, और डी की के साथ इसका सही आंसर हो जाएगा। तीनों इसका राइट आंसर हो जाएगा कि डीएनए पर पराबैंगनी किरणों के असर से यह तीनों होता है, यानी कि डी के साथ इसका सही आंसर चला जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे जो प्रश्न है कि मनुष्यों में लिंग निर्धारण का कारक क्या होता है, तो मनुष्य के पास हम जानते हैं कि एक्स और वाई गुणसूत्र होता है और स्त्रियों के पास एक्स एक्स रहता है। जब एक्स और एक्स मिलता है तो ये तो दोनों का सेम ही है, तो लड़की पैदा लेती है, और वहीं एक्स और वाई जब युग्म होता है तो उसमें लड़का जन्म लेता है। तो यह मुख्य लिंग निर्धारण का मुख्य कारक होता है वह वाई गुणसूत्र ही होता है, क्योंकि एक्स एक्स ये तो समान है दोनों में, तो वाई के साथ इसका सही आंसर चला जाएगा कि मनुष्यों के लिंग निर्धारण का कारक जो होता है वह वाई गुणसूत्र होता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि आर्कियोप्टेरिक्स किस काल में पाए जाने वाला जीवाश्मी पक्षी था? आर्कियोप्टेरिक्स इसमें क्या होता है Biology में कि इसमें अधिकतर जो शब्द होता है वह इंग्लिश में ही होता है, तो थोड़ा पढ़ने में थोड़ा दिक्कत होगी, लेकिन आपको फुल एंड फाइनल समझ में आ जाएगा कि आर्कियोप्टेरिक्स किस काल में पाए जाने वाला जीवाश्म पक्षी है। तो यह जो पक्षी है यह जुरासिक काल में पाए जाने वाला यह पक्षी होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। ये भी हमारे बोर्ड एग्जाम में पाँच से छः बार अब तक पूछे जा चुके हैं। सभी प्रश्न महत्वपूर्ण है दोस्तों। और यहाँ प्रश्न है कि जंतुओं तथा पौधों के बीच संयोजी कड़ी कौन होती है? जीवाणु, विषाणु, अमीबा या यूग्लीना। तो जंतुओं तथा पौधों के बीच जो संयोजी कड़ी होती है वह यूग्लीना होती है, यानी कि सी के साथ इसका सही आंसर चला जाएगा। यानी कि जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर सी को क्लिक किए हैं उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। सेशन अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा। आप लाइक करते हैं तो ही हमको बुझा पाता है कि आपको सेशन अच्छी लगी है।
अगर अच्छी भी ना लगे तो डिसलाइक जरूर कीजिएगा, कोई भी एक जरूर कीजिएगा, या तो लाइक कीजिएगा या तो डिसलाइक कीजिएगा दोस्तों। इससे पता चलता है कि हमारे में कमी है तो डिसलाइक किए हैं, लाइक किए हैं तो हमारे में थोड़ा सा सुधार में और ज़रूरत है। आप अगर गलती होती है तो एक बार ज़रूर कमेंट के माध्यम से बताइएगा कि यहाँ पर आपसे गलती हुई है, ठीक, ज़रूर बताइएगा दोस्तों। जेम्यूल्स किसकी विशेषता है? स्पंज, हाइड्रा, ईस्ट और बी, डी है बी और तथा सी दोनों। तो जेम्यूल्स यह जो विशेषता होती है दोस्तों यह होती है स्पंज की, यानी कि ए के साथ इसका सही आंसर चला जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं, और ये जो प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है कि किन पौधों में निषेचन के लिए जल माध्यम आवश्यकता आवश्यक है? शैवाल, ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स और डी है इनमें से सभी। पूछा है कि किन पौधों में निषेचन के लिए जल माध्यम आवश्यक है, तो ये तो तीनों में उपस्थित होता है, यानी कि तीनों के लिए आवश्यक है, तो डी के साथ इसका सही आंसर हो जाएगा इनमें से सभी के लिए। किस मादा जंतु से मध चक्र नहीं होता है? गाय, कुत्ता, खरगोश या मनुष्य। तो ये तो प्रश्न बिल्कुल ही आसान है, यानी कि भोजपुरी में कहा जाए तो है तो प्रश्न बिल्कुल आसान बा। तो किस मादा जंतु में मध चक्र नहीं होता है, तो यह मनुष्य में इसका राइट आंसर चला जाएगा, यानी कि सी इसका सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि अंडाणु को अंडाणु के कोशिका द्रव्य में कौन सी संरचना नहीं होती है? यहाँ पे संरचना नहीं होती है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल कि राइबोसोम, गोल्जी काय, सेंट्रोसोम या माइटोकॉन्ड्रिया। तो माइटोकॉन्ड्रिया को तो पावर हाउस कहा जाता है, ये तो सभी को मालूम है। और प्रोटीन का जो निर्माण होता है यानी कि प्रोटीन राइबोसोम में होता है। और अंडाणु से कोशिका द्रव्य में कौन सी संरचना नहीं होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया, यानी कि डी के साथ इसका सही आंसर हो जाएगा। गोल्जी बॉडी में तो होता है। ट्रोपोनेमा पेलिडम किस बीमारी का रोग जनक है? तो ट्रोपोनेमा पेलिडम यह जो बीमारी हो, रोगजनक होता है यह होता है क्षय रोग का, यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। और सिफिलिस और गोनोरिया ये सभी यौन संचारित रोग होता है, और एड्स ये सभी यौन संचारित रोग होता है, सिफिलिस तथा गोनोरिया। नेक्स्ट प्रश्न है, टी और सी लूप निम्नांकित किस आर एन ए में पाया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर जो होता है या राइबोसोमल आर एन ए में, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा।
कमेंट जरूर करें कि यह सही से आपको पढ़ा पा रहा है कि नहीं, क्योंकि यह जो किताब में से ही आपके बीच लाया गया है। ठीक, तो प्रतिलेखन की क्रिया में किस एंजाइम की आवश्यकता होती है? तो प्रतिलेखन की क्रिया में इसमें जो एंजाइम की आवश्यकता होती है तो वह एंजाइम जो हो, होता है वह आरएनए पॉलीमरेज होता है, यानी कि डी, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा। जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर डी को क्लिक किए हैं उनका बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे जो प्रश्न है काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है, ये बोर्ड एग्जाम में बार बार पूछा जाता है कि कीटों तथा पक्षियों के पंख किस तरह के अंग कहलाते हैं? समजात अंग, असमजात अंग या अवशेषी अंग या डी है, इनमें से कोई नहीं। तो समरूप अंग कहलाते हैं, तो समरूप अंग को ही असमजात अंग कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी बी है उनका बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि मरुस्थलीय अनुकूलन का उदाहरण निम्नांकित में कौन है? ऊंट, नागफनी, अमरबेल और सी है ए तथा बी दोनों, यानी कि ऊंट और नागफनी। तो इसमें क्या होता है, मरुस्थलीय अनुकूलन का मुख्य उदाहरण जो होता है वह नागफनी भी होता है और ऊंट भी होता है, यानी कि सी के साथ इसका सही आंसर चला जाएगा, ए तथा बी दोनों। और ये जो प्रश्न है कि PCG sorry BCG BCG vaccine किस बीमारी के बचाव के लिए किया दिया जाता है? बीसीजी का टीका तो यह लगाया जाता है, यह क्षय रोग में लगाया जाता है, यानी कि टीबी में लगाया जाता है। क्षय रोग को टीबी ही कहा जाता है, ट्यूबरक्लोसिस टीबी क्षय रोग बीमारी में लगाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, एड्स में तो एलिसा टेस्ट होता है, टाइफाइड में तो अभी याद नहीं पड़ रहा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पे छब्बीस नंबर जो प्रश्न है कि निम्ना निम्नलिखित में रेबीज बीमारी का रोगजनक क्या होता है? जीवाणु, विषाणु, प्रोटोजोआ या डी है बी, ए तथा बी दोनों। तो रेबीज के टीके जो बीमारी होता है रेबीज, जो कि कुत्ते के काटने से होता है, रेहेबडो वायरस के कारण होता है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा यह विषाणु के कारण होता है, रेहेबडो वायरस, वायरस यानी कि विषाणु, बी के साथ इसका सही आंसर चला जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न के निम्नांकित में कौन अ स्व असंक्राम्य बीमारी है? स्व असंक्रा संक्राम्य बीमारी है हाथी पाव, था, थालसीमिया, मियास्थेनिया ग्राफिस और डी है हर्पिस। तो यह यहाँ प्रश्न है कि स्व असंक्रा संक्राम्य बीमारी जो यहाँ पे होता है वह मियास्थेनिया ग्राफिस होता है, यानी कि सी के साथ इसका राइट आंसर चला जाएगा। एक बार में पढ़ने में भी थोड़ा दिक्कत होती है, तो आप बस अंत तक जो बने रहिएगा।
क्योंकि सभी प्रश्न महत्वपूर्ण है। आपको किसी तरह से इन प्रश्नों को याद कर लीजिएगा प्लीज़ करके, क्योंकि इन्हीं प्रश्नों में से ही आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं। तो यहाँ प्रश्न के सुनहरे धान में कौन सा ट्रांसजीन है? तो सुनहरे धान में जो होता है कि कौन सा ट्रांसजीन होता है, तो इसमें क्या होता है कि इसमें फाइटो फाइटोइन सिंथेटेज होता है, सिंथेटेज, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। और बीटी टॉक्सिन क्या होती है? बीटी टॉक्सिन, तो बीटी टॉक्सिन यह जो होती है मुख्य रूप से यह अंतःकोशिकीय क्रिस्टलीन प्रोटीन होती है, यानी कि बी इसका सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ प्रश्न की निम्नांकित में कौन मछली की विदेशी प्रजाति है? कतला, रोहू, मांगुर या डी है, इनमें से कोई नहीं। तो विदेशी प्रजाति ये तो सभी गांव में पाए जाते हैं, मांगुर हो गया, रोहू हो गया, कतला हो गया, कतला मछली मांगुर तो जानते ही हैं। और डी के साथ इसका सही आंसर चला जाएगा। तो ये तो अपने ही देश का है, रोहू हो गया, कतला हो गया, मांगुर हो गया। तो विदेशी पूछा है तो विदेशी प्रजाति यहाँ पे नहीं है, तो यानी कि डी के साथ इसका सही आंसर चला जाएगा। और ये जो प्रश्न है काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि बाह्य स्थानीय संरक्षण का उदाहरण कौन है? तो बाह्य स्थानीय संरक्षण का मुख्य जो उदाहरण होता है वह वनस्पति उद्यान भी होता है, प्राणी उद्यान भी होता है, यानी कि ए तथा बी दोनों, यानी कि सी इसका सही आंसर चला जाएगा। जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर सी को क्लिक किए हैं उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। तो आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं कि प्रकृति में सबसे अधिक संख्या निम्नांकित किस स्पीशीज के है? तो पूछा है कि प्रकृति में सबसे अधिक संख्या निम्नांकित किस स्पीसीज की है? तो यह जो सबसे अधिक होती है यह कीटों की होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। संकटग्रस्त स्पीसीज के लिए बाह्य स्थानीय संरक्षण का एक उदाहरण कौन है? तो इसका महत्वपूर्ण उदाहरण होता है हिमकारी परीक्षण, यानी कि बी के साथ इसका सही आंसर चला जाएगा। और यहाँ पे जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में प्रौद्योगिक उत्पादक कौन है? प्रौद्योगिकी उत्पादक कौन है? तो निम्नांकित में प्रौद्योगिकी उत्पादक के रूप में जो होता है अपना राइट आंसर अब तक दे दिए होंगे। तो फ्लेवर सेवर भी होता है और ह्यूमयूलिन भी होता है, जी एस फसल भी होता है, यानी कि डी के साथ इसका सही आंसर चला जाएगा। और पैंतीस नंबर जो प्रश्न है कि प्राकृतिक अनुवांशिकता अभियंता निम्नांकित में कौन है? तो प्राकृतिक अनुवांशिक अभियंता जो होता है यह होता है एग्रोबैक्टीरियम ट्यू ट्यूमीफेशियंस, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। और इसी प्रकार से छत्तीस नंबर प्रश्न को देख लेते हैं। इस सेशन में मात्र पैंतीस ही प्रश्नों को करवाएंगे, नेक्स्ट वीडियो में इससे अधिक देखेंगे। तो छत्तीस नंबर प्रश्न जल्दी से देख लेते हैं कि हाथी के लिए संरक्षित क्षेत्र निम्नांकित में कौन है? तो हाथी के लिए संरक्षित क्षेत्र जो होता है यह होता है पेरियार पशु विहार, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। जल्दी जल्दी में देख लेते हैं कि अम्लीय वर्षा कराने वाले प्रदूषक निम्नांकित में कौन है? तो यह जो मुख्य रूप से होता है यह कार्बन डाइऑक्साइड भी होता है, सल्फर डाइऑक्साइड भी, कार्बन मोनोऑक्साइड, यानी कि ऑप्शन नंबर बी डी इसका सही आंसर हो जाएगा। और ग्रीन हाउस यानी कि हरित घर गैसें क्या खो सोखती है, तो यह जो सोखती है मुख्य रूप से यह पराबैंगनी विकिरण यानी कि बी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से इस महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर ये सेशन आपको अच्छी लगी हो ये तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए जुड़े हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, thank you.